आनी प्रिसान करे, लोचे जियों लाए, हल जोते, उदुम करे, मेरा पुत ती खाए जो पिछले 20 साल में सबसे ज़्यादा खंड का मौसम था, उस खंड के मौसम की परवाना करते हुए बुड़ी ओरते, बच्चे, वुजूर्द, सब इधर बॉर्डर पे बैटे हुए हैं जो 26 नॉवेंबर कॉंस्केट्यूशन दे से उन्होंने माच किया जब सम्वेधान को मनाया जाता है कि जिसको वो अपनी सम्वेधात बताना चाते हैं, अपना धर्द बताना चाते हैं इस सरकार का एक ममेंदम से पोच नहीं कर सका ये इंसान है, ये हिंदोस्तानी है, ये हमारे आंदाता है, जो डेट्सों से ज़्यादे मर गए है पाच जून को, कोविड की आर में जब लोग धरों में बन थे, एक दम एक ओर्डिनन्स लाया गया ना किसान से पूछा, ना सलावच्वरा किया, ना उसने मांगा, पकड़के उसके उपर ठोप दिया गया ये ओर्डिनन्स मैं अपने ही खेट में, जब मेरी जमीने पूंजी पतियों के हाथों में आ जाएगी, मैं मजदूर बनके रह जाओंगा किसान के मन में ये दर आ गया, ये कंग्रेस के बारे में भी जरूर कहूंगी 2019 में जेन के मुक मंतरी अमरिंदर सिंग ने पैरवाई कीती करी होती तो ये सो किसान जो डेड़ सा मर गए ये शेदाद जिन्दा होते, ये इनकी भी देन है देश में आग लगेगी, किसान सड़कों पे उतर जाएगा, उतर आपको सीन घुस आखे दिखा रहा है शुरू हो गया, ये विचोलियों का अंदोलन है, फिर ये माविस का हो गया, फिर ये नकसल का हो गया, फिर ये आतंकवाती का हो गया, खालिस्तान का ये बैठे हैं मंतरी MP भी एक कहते थे पाकिस्तान और चाइना से यह हो रहा है वो बैठी है मेरी बेहन जो कहती थी यह तो आतंक वाजियता एक एवोटी सेवन लेके बैठें भाईया कहों सी एक एवोटी सेवन की खेटी करता है कौन सा किसान तरंगे के अफमान के बारे में बात करी गई अरे तरंगे में लहराया तो वो आपके से केस्री लेगा दिया तो यह वही केस्री है जो आपके प्रधान मंत्री जी और वर्ल लीडर अपने सिर्पे लेके गुशते हैं जहां से हमारे नौबे गुरू की शहादत का एलान किया गया था और क्यों शहादत होई थी आपके प्रधान करें लोचे डियों लाए हर जोते उद्म करें मेरा पुत्ती खाए मैं कहना तो पंजाबी में चाहती हूँ लेकिन क्यूंके मैं चाहती हूँ ये सब बाकी संसर भी समझ सकें कि हमारे गरंथों में किसानों को कितनी एहमियत दी है इसलिए मैं हिंदी में भी बोलूँगी और पंजाबी में भी गुरू साब कहते हैं कि किसान बहुत लगन के साथ मेहनत के साथ खुन पसी में बहा के अपने खेत में किसानी करता है हल्क जोता है फसाल उगाता है ताकि उसके बच्चे खा सके ये जो कमाई अपने हाथों से करता है ये तुबित्र कमाई के बारे में हमारे पहले प्रथम गुरु गुरु नानक देव जी ने 18 साल खुद किसानी करतारपुल साब में करके हम सिखों को संदेशा दिया किर्ट करो नाम जपो वंड चखो गुरु साब ने कहा सब तो पुवित्र कमाई एक किर्ट भी खून पसीने भी कमाई हों दिये एस कमाई देन आल तुसी रबदा ना जपो ते ना जपके जो तुसी कमादे उन्हों वंड के खाओ अज जो इतनी पुवित्र कमाई करने वाले किसान हजारों की गिंती में तादात में हमारे पंजाब से आके जिनोंने अंदोलन शुरू किया आज वो दिल्ली की सरद में सक्तर पजटर दिनों से ठुटूरती होई ठंड हो ओला बारी हो बारेश हो वहाँ पे बैठे होई हैं क्योंकि छे महीने से जो वो मांग रख रहे हैं इस सरकार की कान बंध है आख बंध है और मुझे इस बात में इतना दुख होता है कि जो पिछले 20 साल में सबसे ज़्यादा ठंड का मौसम था उस ठंड के मौसम की परवाना करते होए बोड़ी ओरतें बच्चे बुज़ूर्द सब इधर बॉर्डर पे बैठे होई हैं जो 26 नवेंबर कॉंस्टिटूशन दे से उन्होंने माच किया जब सम्विधान को मनाया जाता है एक पीस्वल प्रोटेस्ट जो डेमोक्राटिक राइट होता है और दुनिया ने देखा कि उस पीस्वल प्रोटेस्ट को कहते गोला बारी से अथरू गैस से बॉटर कैनन से लाठियों से उन बिचारे नहत्ते किसानों को किस तरह की ट्रीट्वर्ट दी गए सारे देश ने चलाया अंदोलन क्या था सर आज अब सारे देश और दुनिया में सब अंदाता के साथ जुड़े होए हैं जो बिल्कुल पीस्वल तरीके से चाहे कोई टीचर हो लोयर हो डॉक्टर हो नौजवान हो कोई दुखांदार हो सब उनके साथ संबेदना रखके धाई महीने से उ इस सरकार का एक ममेंदउं से सोच नहीं कर सका आज उस अंदोलन में सोक्सान में अपनी जहन कुर्बान कर दी शहीद कर दी अपनी वाज सदाने के लिए लेकिन उन उनकी कुर्बानी का सर ये इंसान है ये हिंदोस्तानी है ये हमारे आंदाता है जो डेट्सों से ज़्यादे मर गए है लेकिन राश्टपती अभिवाशन में इनके बारे में एक संवेदना की लाइन नहीं मान की बात होती है बहुत कुछ बोला जाता है वाश्टपती का अभिवाशन हो तहां छे साल में थी मैं बिलकुल थी मैं आ रही है उसमें लेकिन जब सरकार ही इन्हूमन हो जाती जब सम्वेदना अपनों के प्रती नहीं प्रकट कर सकती फिर उस सरकार में रहके करना क्या है इसलिए छोड़ी उस सरकार को वा इनकी मांग क्या है पाच जून में आ रही हो भया आप सुनते रही है सबता जवाब दोंगी बेते कर रही है पाच जून को कोविड की आर्में जब लोग धरों में बन थे एक दम एक ओर्डिनंस लाया गया ना किसान से पूछा ना सला मश्वरा किया ना उसने मांगा पकड़के उसके उपर ठोप दिया गया ये ओर्डिनंस जिससे किसान के मन में दर पैदा हो गया कि इस ओर्डिनंस के आने से मेरी MSP खतम हो जाएगी मेरा मंदी करन सिस्टम खतम हो जाएगा मैं अपने ही खेप में जब मेरी जमीने पुझी पतियों के हाथों में आ जाएगी मैं मज़ूर बन के किसान के मन में ये दर आ गया आज मैं इस सदन से मैं बताना चाहती हूं ये मेरे मंतरी सार सब बैखे हैं यहां पे जब ये ओडिनन्स आया मैंने उस टाइम भी फ्राथना करी पूरी कैबनेट से कि आप इस ओडिनन्स को पहले सलावश्वरा करके लेके आए क्योंकि किसानों के मन में ये वहम है लेकिन इसके बावजूद ये ओडिनन्स बना दिया गया और मुझे विश्वास दिराया गया कि इसको कानून बनाने से पहले इस किसानों की सारी सम्वेदनाओं को दूर किया जाओगा आप देखे कि कितनी हरानी की बात कि यहां पे जब मेरे पार्टी के लीडर में ये जून में आता है जुलाई में हम चिठी लिखते हैं हमें बोला गया बहुत अच्छा कानून है आप लोगों के पास लेके जाएए जब किसानों के पास लेके गई तो किसानों से उनकी सम्वेदना पता लगी उनकी आशंकाए पता लगी और वो एक चिठी में डालके जुलाए के महीने में खेती बाड़ी मंत्री को भेजी गई जिन्हों ने कहा फिकर ना करिए ये सारी शंकाइं हम दूर करेंगे लेकिन आप हमारी हैरानी देखिए कि सब्टेंबर के महीने में मौंसुन सेशन आता है और सेशन आते सारी पहला बिल टेबल हो जाता ना किसान से बात करी ना सरा पशुरा किया वो रेल की पच्छियों में जून के महीने से पंजाब में आंगोनल रच्छा था हाँ ये कॉंग्रेस के बारे में भी जरूर कहूंगी दो हजार उन्नीस में जे इनके मुकमंत्री अमरिंदर सिंग ने पैरवाई कीती करी होती त इनकी भी देन है इनकी देन है तो उनकी भी बराबर की देन है और फिर इसका जब इनसे बात जब सेशन पे आया उधर भी हमारे इधर मंत्री जी से पूछे राजनाजी बैठे हैं नगदा जी बैठे सब के पास गए कि आप सलाम शुरा करिए बिना इसको मत लेके आईए देश में आग लगेगी किसान सड़कों पे उतर जाएगा उतर आपको सीन घुस आखे दिखा रहा है इधर कोविड की मार हिंदोस्तान की जंता लड़ाई लड़ रही है आप क्यों किसानों का अंदोलंस खड़ा कर रहे हैं लेकिन एक बात सबसे पुराना एलाई जब कर जदी भी Ching की होते था कोई भी नी होता था तब यह पार्टी आपके साथ खड़ी थी ना मंत्री की सुनी ना पुराने एलाई की सुनी और आज किसान मर रहे हैं लेकिन वो किसान की भी नहीं सुन रहे इस से और दुखत बात क्या हो सकती है सर और ये किसान मांग क्या रहा है कि मैंने ये मांगा नहीं आप कहते हैं मेरे वास्ते चंगा है गा मैंनुआ नहीं शहिदा मेरे को नहीं है वापिस ले लीजिए और ये मेरे लिए कोई कानून बनाना है तो मेरे सला मिश्वरा से बनाइए आप MSP का मुझे लाजमी लेगल मेरे को MSP रहिए दीजी और ये काले कानून वापिस करिये MSP क्या है सर, minimum support price, ये कोई बुरी चीज है, ये है 2011 में, एक working committee के chairman, consumer affairs में, जो प्रधान मंत्री जी गुजरात के मुख मंत्री होने के नाथे, मनुवम सिंग को अपनी recommendation देते हैं, और इस recommendation में 2011 में क्या कैते हैं, प्रधान मंत्री जी, in force MSP, we should protect farmer's interest by mandating through statutory provision that no farmer trader transaction should be below MSP, सर, 2011 में, जो मुख मंत्री के नाथे, वो मानते थे, तो प्रधान सेवक से प्रधान मंत्री होते होते होते, आज क्या बदल गया, यही तो किसान मांग रहे हैं, सर, और किसान के मन में गडर क्यूं है, सर, यह जो recommendation उसमें भी है, अज chairman of working committee सर्फ कहता है, unbundling, सर, यह बहुत जरूरी चीज़ है, जो कह रहे हैं कि MSP चलती रहेगी, सर, इसमें लिखा है, unbundling of FCI operation of procurement, storage and distribution, सर्फ सर्फ रेकमेंडेशन, chairman साफ की है, कि FCI को unbundle किया जाएगा, procurement and storage की distribution से हटाया जाएगा, और यही कारण है, कि आज किसान के मन में इतनी बड़ी शंकाय कि इतना बड़ा आंदोलन, पिछले तीन महीने से बठा हुआ है, साफ, पर लेकिन इस सरकार की आप देखिए, इन्होंने कितना अहंकार, कि पिछले 75 दिनों से ना ही किसी मंत्री को उधर बेजा, बलकि यह अंदोलन शुरू होते सारी, शुरू हो गया, यह विचोलियों का अंदोलन है, फिर यह माविस का हो गया, फिर यह नकसल का हो गया, फिर यह आतंकवाती का हो गया, खालिस्तान का यह बैठे हैं मंत्री MP, एक कहते थे पाकिस्तान और चाइना, से यह हो रहा है, व तो कि जब 11 रावर और टॉक्स कर रहे थे तो क्यों खालस्तानियों से आतन्कवादियों से आप बात कर रहे थे तो सर मैं यही कहना चाहूंगी ठीके साथ के सुनने जब ये देश में खाने को नहीं होता था ये किसान था अखीर में मैं चीसे जरूर आना चाहूंगी 26 जैन्वरी की बात बहुत करी जाती है सा उस दिन में जो वाइलन्स हुआ हर एक को दुख है वाइलन्स नहीं होना चाहिए लेकिन जो इंटेलिजन्स फेलियर हुआ है आज क्यों उसके बारे में कोई बात नहीं करता है 25 शाम को जो एक स्केज से एलान किया गया था कि जो डेजिगनेटेड रूट है उस रूट में नहीं जाएंगे लेकिन लाल किड़े की तरफ जाएंगे तो जे 25 शाम को पता था आप चार घंटे में लॉकडाउन कर सकते हैं चंद घंटों में नोट बंदी कर सकते हैं एक रात पहले आपको पता आप एक रस्ता नहीं बन कर सकते थे कौन इसका जवाब देगा और ये जिनके साथ जिनों ने दानेशी ने जिनका जिकर किया है वो आज पकड़े गए हैं दो पते के बात सा एक बात और सा पर बहुत बात करी गई तिरंगे का अपमान सा दो मिनेट सा तिरंगे के अपमान के बारे में बात करी गई अरे भाई सार उस तिरंगे की अब बात कर रहे हैं जिस तरंगे को लहराने के लिए सटर फीस्टी खून इस कौम का डुला था काला पानी हो फासी हो सबसे जावी शाहते इस कौम ने दी थी और सर तरंगे में लहराया तो वो आपके ते केस्री लगा दिया तो ये वो ही केस्री है जो आपके प्रधान मंत्री जी और वर्ल लीडर अपने सिर पे लेके गुशते हैं उस निशान साहिब हो आपने केस्री को कठेरे में खड़ा कर दिया जिस केस्री करके सा हमारे नौवे गुरू ने सीक लाल के ले के सामने ये एक सीट ऑफ प्रेशन है हमारे लिए सीट ऑफ तिरनी है जहां से हमारे नौवे गुरू की शहादत का ऐलान किया गया था और क्यूं शहादत होई थी आपके जलाओ और तिलत पो बचाने के लिए हमारे गुरू ने शहादत दी कि किसे हैं हमारे गुरू आपके हैं तो फिरू से और वो केष्री लेडाने के लिए आज आपके गुरू बन गए आज आज आपके घंडे और जाज गुरू के बच्चों को 400 साल पार ये लोग आतलवादी कहके तो केष्री को नेरे पे खड़े कर रहे ये कहा का इंसाफ है तो ये बोल रहे थे कि क्या था भाजबा के गुंज का हाथ पूछ ले मंदीपुनियां से खोली ये वेबसाइट एक एक आपके भाजबा का वोकर क्या कर रहा था बताया जाएगा और ये फिर भी कोई शक है दलितों की बास की जाती है बाजबाती अभी वाशन में कि भी वेपुट एंटो बाबेरिसम ये क्या बाबेरिसम है स्टेट स्पॉंसर बाबेरिसम कि एक नहताया लड़का रंजीप चैंग जो एक घर में आग में गाने और तोकिश पैंक में आग में जाने से पुलीस को रोकता है कुल झाथा प्रतु पर्थे हैं आप से तूट पड़ते हें आपका बशके स्बंड़ पार, भी प्रतु है आपकि ऑ размAPP जिय या हर्मान बैनिवाल जी राष्टस काणस शूराश को मरा है चानिमान भी आपका सर्ट सूत थाया?. प्रदान मंत्री जी ने बोला कि ये अंदोलन जीवी नेकिन उसके बाद एक और शब्द बोला था जो मेर को मतलब नहीं पता था मैंने खोल के देखा हो केसे हैं परी जीवी परी जीवी मतलब पैरसाइट किसको पैरसाइट बोल रहे हैं उस अंदाथा को पैरसाइट बोल रहे हैं जोह अनपैदा सरके पेड़घर तै यह जीजों को बोले है कि आ लन फेलवन का लिजाएड को को तोcover और है अबनिवार जी टीक झाल झाल